नमस्शकार दोस्तों, स्वागत है आपके इपनी YouTube चेनल राजतान दिरोजगार चातरशंग मैं दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका comment जा Ratनेट्स का कि sir, जो प्राण नम्मर है क्योंकि दोस्तों आपको पता है बिना प्राण नम्मर के आपकी सेलरी नहीं बनती है तो अभी जिन अभेरतियों का A&M, G&M बरती 2018 में या LDC बरती 2018 में सेलेक्शन हुआ है उनके प्राण नम्मर की जो प्रोसेस है आजगर मैं बता दूँ ओनलाइन हो गई है मैं इस वीडियो में भी आपको दिखा दूँगा कि यहाँ पर एक आदेश निकाला गया है जिसके मादम से यह जो प्रोसेस है वो ओनलाइन कर दी गई है तो दोस्तों जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ अभी कि ओनलाइन यहाँ पर जो प्रोसेस है उसकी यहाँ पर क्या गाइडलाइन जारी की लिए है तो आई देख लेते हैं जैसा ही दोस्तों आप देख सकते हैं राजतान सरकार द्वारा जो 26 जून 2020 के मादम से एक समस्त विभागा देख्ष को एक परिपत्तर जारी किया है जिसमें राश्टी पेंशन परणाली में ओनलाइन प्राण जेनरेट करने की समद्ध में इनको लिखा गया है यहाँ पर सब्ष्ट सब्दों में खा गया है कि राश्टी सरकार के यह राश्टी पेंशन परणाली के अंसदाताओं को प्राण नमर जो पर्मानेंट रिटायर्मेंट अकाउंट नमर है वो जारी किया जाने के समद्ध में एक परिपत्तर जारी किया गया था 13 अप्रेल 2011 के नुशार जो सब्सक्राइबर है उनको हाइड कोपी में परपत्र बरकर है आहरेन वितना अधिकारियानी को डीडियों को जमा करवाना होता था जिराकारियले को बेजा जाता था बीमा विभाव द्वारा प्राप्त परपत्रों की आवशक जाच परसात उक्त फॉर्मेट सेंटरल रिकोर्ड कीफिंग एजनसी सी आरे एनसडियल को प्रेशित किये जाते थे सी आरे के दवारा उक्त परपत्र प्राप्त होने पर प्राण नम्मर जारी किये जाते थे उक्त प्रकरिया के थेट आज दिनांग तक NPS अंस दाताओं को प्राण नमबर जारी किये जारे अब मां बता दूँ Digital India Initiation को ध्यान में रखते वे रास्टी पेंशन पनाजी जो NPS है उसमें सब्सक्राइबर को CR द्वारा ओनलाइन प्राण नमबर जनरेट किये जारे इसे तो CR द्वारा OP, GM यानि कि ओनलाइन प्राण जनरेट जनरेशन मोडियूल विक्षित किया गया है वो कि परक्रियाब राजस्तान में भी प्रारम की जारी है जिसके धैत NPS के सब्सक्राइबर हैं जो अंस दाता हैं तो ओनलाइन प्राण की जो है अदिगारी को फ्रस्तुत करना है मैं बता दूँ इसके साथ मैं आपको अपने पता जो है पते से समद्धिय दस्तावेश DOB से समद्धिय दस्तावेश पेन कार्ड आधार कार्ड और एक आपनी जो बेंग डिटेल हैं उनसे समद्धिय आपको डिटेल फिलिप करनी है अब मैं बता दूँ जो डीडियो है वो अपने जो नवन्यूक्त करमचारी है के सी यारे स्विम के लोगिन से www.cranhdl.co.in पर लोगिन कर सब्सक्राइबर रजिस्टेशन उनलाइन रजिस्टेशन पर क्लिक करेंगे मने आपको पहले भी बताया था दोस्तों कि डीडियो के माद्देम से ही आपका जो है प्राण उनलाइन जनरेट कर दाएगा आप स्विम अपना प्राण या पर जनरेट नहीं कर सकते आपको डीडियो को अपनी जो है डीटियल भर के फोरूम में जमा करवानी है डीडियो सब्सक्राइबर रजिस्टेशन डीडियो लोगिन के अमाद्देम से सब्सक्राइबर रजिस्टेशन ओनलाइन रजिस्टेशन को क्लिक करेंगे प्रांट जेनरेशन डिजिटल प्रांट जेनरेशन डिटेल कैप्चर स्क्रीन में निम्न बिंदू का लिंक परदश्चित होगा यानि कि मैं बता दूँ जो आपकी detail है वो core detail, contact detail, bank and employment detail, schema, nomini detail, photo and signature आपको यहाँ पर upload करने होगी. मैं बता दूँ DDO जो है वो यह सुनिश्ट करेगा कि online CRA forum में जो समस्त जो सूचना है जैसे कि DOB, date of joining, nomini detail, bank detail आदि सही और पूर्ण है. करमचारी की जो photo है वो 12KB में save की जाएगी, digitally रूप से upload की जाएगी. करमचारी की contact detail, bank detail, employment detail, photo and structure सावधानी पूर्ण को यहाँ पर जांचे जाएगे. इसके पचात DDO संपूर्ण विवरन ओनलाइन यहाँ पर दर्ज करेगा और 17 नमर का जो acknowledgement नमर है उसको generate करेगा. और data has been saved successfully के नाम से यहाँ पर message पुर्दशित किया जाएगा. तो दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पर डीडियों को जो समझत है जानकारी online file करनी है और प्राण यहाँ से generate करना है. अब दोस्तों मैं बता दूँ, मैंने आपको बता दिया है कि प्राण कैसे generate करना है, कौन सी साइट है, थोड़े से नेक्स्ट स्लाइड है उसमें आपको बता दूँ अब दोस्तों देखते हैं आगे, कि जो अपनी मैं बता दूँ जो प्राण का जो status है, वो कैसे जाने, आ जो CRA की साइट है, वो www.npscra के नाम से है, दोस्तों npscra जो यह साइट है, जो आपको दिख रही स्क्रीन पे, npscra.nhdl.co.in है, जो अपनी साइट है, इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं, तो एक नई विंडो इस फरकार से उपन होगी, दोस्तों इस फरकार से यह आपनी विंडो अपने साइट पर आ जाएंगे, और अवर जो प्राण नमर की जो ओनलाइन जो प्रोसेस है, वो यहां से अप्लाई होगा, तो दोस्तों जो प्राण नमर है, वो डीडियो लोगिन के मात्यम से होगा, इसके बाद में अपने वो स्थाई पते से समंदिर दस्तावे चाहिए जनम प्रम जनम तीति से सम्मदित दस्तावे चाहिए पैन कार्ड चाहिए इसके अलवा बैंक अपने ही डेटियल वो भी यहाँ पर चाहिए मैं बता दू यहाँ पर जो लोगिन का जो उप्षन है इसमें नोडल ओफिस के नाम से उप्षन है आप इस पर जैसे ही जाएंगे या आप देख सकते हैं यहाँ पर इस पर अपने को लोगिन नोडल ओफिस पर क्लिक करना है और नोडल ओफिस के मादम से ही यहाँ पर दोस्तों बता दूँ प्रांड नमबर का जो फॉर्मेट है वो और नहीं नहीं यहाँ पर अप्लाई होगा तो तो इस परकार से यहाँ पर जो अपनी यूजर आइडी है जो यूजर आइडी वो एसवीजी नमबर होता है इसके लावा पासवर्ड और केप्चा अपने को इंटर करके यहाँ पर लोगिन करना होते है इसके बाद में यहाँ पर जो है प्रांड नमबर का उप्शन आता है प्रांड जनरेट का उस पर क्लिक करना है और अपनी जो मैतोपन डिटेल्स है इसमें fill up करनी है जिसमें अपनी code detail, contact detail, bank and employment detail, scheme and nominee detail, photo and signature आदी यहां पर अपने को upload करने होते हैं और दोस्तों अपने जो लगबग 2-3 दिन बाद में अपने जो प्रान नमर है वो यहां पर generate हो जाते हैं जियां दोस्तों आपकी जो प्रान नमर है वो generate हो जाते हैं अब दोस्तों बात ही आती है कि सरफ प्रान नमर तो हमने generate कर वा लिया है क्योंकि यह डीडियो लोगिन के मादम से ही होता है मैं बता दूं आपको अब अपन स्टेटस देखना चाहते हैं कि प्रान जो कार्ड है उस वो अपना dispatch हुआ या नहीं हुआ या क्या इसकी स्तती है तो लास्ट लास्ट ओप्शन है प्रान कार्ड डिस्पेच स्टेटस इस पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों एक नई विंडो यहां पर इस प्रकास स प्रान प्रान का इस प्रान को प्रान नंबर नहीं है नहीं हई या अगर जनरेट हो गया तो आप इसमें फिलफ कर सकते हैं यह जो दूसरा option है PPN का इसमें आपको अपनी employee ID RJ या जो भी आपकी employee ID है वो यहाँ पर fill up करनी है इसके बाद में यहाँ पर capture code डालना और submit करना है तो दोस्तों जैसे ही आप इस पर submit क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो employment ID है employee ID है जिसमें RJ जो आप से स्टार्ट होती है उससे वो दिखाएगा इसके लवाब आपके प्रांड नंबर यह भी आपर शो करेगा जियां दोस्तों employee ID शो करेगा प्रांड नंबर शो करेगा उसका status शो करेगा कि जो request फोर्म वो सम्मिट हो गया और request अंडर प्रोसेस है या प्रांड कार्ड का क्या status है डिस्पेच हुआ या नहीं हुआ तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना status रख सकते हैं अगर आप जो प्रांड नंबर है वो डीडियो लोगिन के मादम सही आप अप्लाई कर सकते हैं डीडियो लोगिन में आपको मैंने बता कि जो लोगिन है उसमें जो यूजर आइडिया वो एस्वीजी नमर आएगा पासवर्ड डालना आपको वाद में केप्चा कोड यहां पर डालना है जैसे आप केप्चा क्लिक करना है और यहां पर जो नई विंड्र है उसमें प्ट दैस के यहांत पर इंप्डन भुशे इंप आइडियो पसंद्स थात्राए श्जयार ने आपकी अपने यूठ्यक तक लाहां कि को स्पक्रेंग य्यास सब्क्रेंग मैं आर दस्ट अ